मैं यानि निरा तिक्षित के साथ रूबरू में आप देखेंगे देश की राजिनिकी में क्या होगा दोहजार उम्जिस में चुनाओ की रणिनिकी देश का क्या है मिजाज क्या है विकास के नाम पर राजिनिकी का रणि नमस्कार आदाप सस्त्रियकाल MNS नीज के एक विशेश कारेक्रम रूबरू में मैं निनाद दिक्षित आप सभी का स्वागत करता हूँ आज इस रूबरू के सिलसिले में हम मिलने आये है राजकुमार जी बडोले इनसे जो महराश्र प्रदेश के सामाजिक न्याय मंत्री है वो गोंदिया जिल्ला के पालक मंत्री है स्वागत है राजकुमार जी आपसे पहला ही प्रश्ण ये है कि आपके मंत्रा लेकि कौन सी उपलब्दिया लेके आप 2019 में चुनाओ के मैदान में उतरेंगे नश्कर 2019 का जो विशे है तो निश्चिती महारास्ट में माननी या मुख्य मंत्री दिने इतने सारे काम किये है कि वो कामों के अगर हम लोग गिंती शुरू करें तो बहुत बड़े पैमाने पे है जहां तक महारास्ट के सामाजी क्याय मंत्री पत्का जो हमारा दाईत्व है वो हमने बड़े अच्छे से निभाने का प्रयास किया है और निश्चिती लोगों की प्रशन से उसमें है जहां तक विचार करें तो लंदन का जो घर है डाक्टर बाबा सब अमबिट कर 1922 के दर्मियान जहां पढ़ते थे वो लंदन का घर हमने खरीदा पिछले सरकार में वो खरीदना नहीं जमा वो फाइल कई सालों से इदर के उदर वो टेबल पे गूंती रही और कही बाहर की विदेश में कोई वस्तू खरीदना सरकार को नहीं जमा इस बार पहली बार प्रयास है सा हुआ कि लंदन में बाबा साहब जहां पढ़ते थे वो वास्तू खरीदने का हमने प्रयास किया माननिय मुख्य मंत्री जी ने उसमें सहयोग दिया और माननिय प्रधान मंत्री जी के हाद से उस वास्तू का हमने लोकारपन भी किया तो ये बहुत बड़ी उपलब्दी हम सब देशवाशियों के लिए है दूसरी उपलब्दी अगर हम बोले तो इंदुमिल जिसके लिए कहीं आंदोलन हुए जहाँ डाक्टर बाबा सब अमबिटकर का समारक बनाना चाहे करके वहाँ पे भरसक पिछले सालों तक कही सालों त ने और आधरनिया पंतप्रधान जी नरेंद्र मूदी साब के पास में हमने वो प्रस्ताव रखा और उन्होंने वो जो इंदुमिल की जगा ती जिसके कीमत 3500 करोड रुप्या है वो जगा महरास्ट सरकार को परमपुजे डाक्टर बाबा सब अमबिटकर का समारक बनाने क के लिए साड़े बारा एकर जगा दी गई मुझे लगता है यह दोनों प्रयास होने के बावजुद इसके कारण और उसके बाद में सामाजी के नए विभागने इतने सारे काम किये इंदुमिल के जगर पे हम लोग साड़े तिन सो फीट की परमपुजे डाक्टर बाबा समारक का काम पूरा करेगे उसके साथ ही डाक्टर बाबा सब मिटकर जहाँ जहाँ गये थे उन सभी जगह का वास आप समारक मनाने का काम लोगों के जो प्रस्तावाए उसके इसाब से हम का इसका डेवल्प्मेंट का काम भी हम कर रहे हैं उसके बावजूद भी ऐसी अन्य अनेक वास चीजे है जिसे पुराने जो प्रस्ताव थे हमने पहले जात प्रमान पत्र जो था वैधता प्रमान पत्र वो एक जगह पे ने वो मिलाने के लिए बहुत मुश्किल होती थी 15 समीतिया थी और जिसके कारण जीले में समीतिया नहीं होने के कारण वहाँ पर गुमना पड़ता था विद्यावतियों को गुमना पड़ता था इलेक्षन अगर आ जाये तो बड़ी दिक्कति होती थी हमने हर जिले में ऐसी जात वैधता समीतिया बनाने के कारण एक सुलप हो गया भी लोगों को बाहर जाना नहीं पड़ता भंडारा गुंदिया वालो में बहुत बड़ा अंदोलन चला है था उसके उनके नाम से एक फिर योजना बनाएगी जिसमें कर्मवीर दादा साहिब गायकवाल सबली करन वस्वाभी मानी योजना जिसके तहत तीन लाख रुपे में प्रतिय करके साब से मैक्जिमम तीन लाख रुपे जमीन को दिये पड़ी थी हमने उस योजना को पहले से अच्छे डंग से किया और यह जो तीन लाख रुपे की मरियादा थी उसको हमने बढ़ाए आट लाख रुपे तक किये और निश्चिती उसके कारण अभी जो भूमीन है क्योंकि डाक्टर बाबा सब अंबिटकर का एक सपना था कि जो भूमीन लोगें उनको जमिन देना साहिए तो उसमें हम लोगों ने अभी एक आप जमिन देने का एक काम शुरू कर रहे हैं वैसे ही जो बच्चे थे क्योंकि होस्टेल हमारा इतियास अगर हम देखे तो डाक्टर बाबा सब अंबिटकर ने होस्टेल का निर्मान किया करमरवीर बहुराव पाटिल ने होस्टेल का निर्मान कियाद महरशी विठर राम जी शिंदे ने वस्तिगुर बनाए ऐसे कहीं लोग है गड़के बाबा जी जो है उन्होंने होस्टेल क्योंकि शिक्षन ये बहुती एक ऐसी बात है जिसके कारण आदमी का दुदर्जा है उसको उपर उठ सकता है ऐसे बाबा साब का कहना था और उसके साब से एजुकेशन ये फंडामेंटल राइट से गटना में आया हुआ है और उसके साथ में लेकिन शिक्षन का जो प्रमान था मागास्वर की समाज का OBC, WGNT, SC, ST इनका प्रमान अगर एजुकेशन का देखे तो बहुत कम था और उसके कारण इनको जादा से जादा एजुकेशन, उच्चस्तर की एजुकेशन मिलना चाहिए, शहरों में आज जाओगे तो होस्टेल वहाँ पे नहीं है, तो ये होस्टेल उनको देने की एक अहम बात थी, जिन बच्चों को होस्टेल में एड्मिशन ने मिलता है, उन लोगों को पढ़ाई आगे मुश्किल होती थी ते और इसलिए हमने डाक्टर बाबा से वंबिटकर स्वाधार योजना अनुस्चित जाती के लिए और एक स्वयम योजना, अनुस्चित जनजाती के लिए शुरू के जिसके कारण जिन बच्चों को योजना की आदी बताओ तो बहुत लंबी है, लेकिन कई ऐसी योजना के माद्यम से सरवसामन ने जो गरीब है, उसके लिए अन्यक योजना इस एशेशन ने बनाई, किसानों की अगर बात किये तो मुख्यमंत्री जी ने जो किसानों के लिए जो योजना लाई पिछले ज नमापी दिये और उसमें अभी तक हमने कम से कम 20,000 करोड रुपय क्या कर्जा आवंटित किया गया है, कही किसानों को उसमें कर्जमुक्ती मिली विए, और मुझे लगता है, यह महाराश की सबसे बड़ी कर्जमुक्ती थी, आस तक का अगर हमने रिकॉर्ड देखे, तो य ये करने का सरकार का निरने, ये भी एक अच्छा निरने है, आज इंफ्रास्रक्टर की बात करें तो महाराश्ट के सडके, 25,000 सडकों को महाराश्ट के जो ग्रामिन सडके, उसको जोडने का मुख्यमंत्री, सडक निर्मान की योजना के मादनें से जोडने का काम हुआ है, वैसे केंदर सरकार में भी गड़करी साहब ने कही नेशनल हाईवों को जोडने का काम किया, तो मुझे लगता है इंफ्रास्रक्टर के साथ साती किसानों का विकास, उसके साथ साती जो अनुसुची जाती के नौबध है, अनुसुची जनदाती के लोगे इन सब का विकास करने का सरकार का जो प्रयास रहा, और पिछले साड़े चार सालों में हमने ये काम बहुती इमानदारी से करने का हमारा प्रयास है, और मुझे लगता है ये सब बाते लोगों को समझ में आती है, इसलिए हमारी सरकार जरूर आएगी, इसको कोई रोक भी नहीं सकता, जैसे बार तो उन्होंने आसवास नहीं दिये, शरत पवार जी के जमाने में एक साथ हजार करोड रूपे की कर्जमाग भी पूरे देश मवी थी, उस समय महारास को कुछ नहीं मिला था, साड़े से चार हजार करोड से जादा मिला नहीं, और इसलिए मुक्यमंतरी जी ने कर्जम अभी किया हमारे पास तो फिगर है ना, 15,000 करोड से जादा लोगों के खाते में जमा हुए है ना, फिर दिखावे की बात क्या है, अगर कोई बोलता है दिखावे की बात तो आए सामने, हम ऐसे कही रास्टरवादी के और कांग्रेस के कर्जदार बताते, जिनको कर्जमु अगर आज़ी कोई बात करें तो हम लाते है उनके नाम और बताते हैं ऐसा कोई बात ने, इसलिए दिखावे का कोई विशे नहीं है, दिखावा नहीं है, एक चुली तो फैक्ट है अभी अभी शरत पवार जी का भी स्टेटमेंट है कि केंद्र में नाहीं नरेंद्र सरकार होगी और राज्य में नाहीं देवेंद्र सरकार, इसके बारे में क्या कहना चाओ गया मुझे लगता है वो शरत पवार जी का उनका खुट का मत है उनके बारे में हमने यहां पे कुछ बोलना भी तो ठीक नहीं है लेकिन सरकार का काम है जहां पे कही सालों से बाजब का एक कैंडिडिट भी नहीं था वहां पे भी सरकार आ रही है आज देश की परिस्तिती ऐसी है कि देश के कही राज़्यों में सिर्फ भारतिय जन्ता पक्षी की सरकारी है तो निश्चेति मुझे लगता है बोलने क्या तो वो तो इलेक्शन का वयान हो सकता है उससे हमें कुछ बोलना नहीं है लेकिन फिर से महारास्ट में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार आना यह त ही रही एक्चोल अब थोड़ा फार तो ओ यह इंकम जी थोड़ी फार रहती है है ही कि तुमे केट हो इसकेट कुछ नहीं विकास कि बाते है उससमा अमने करदमा पीटी थोड़ा फर समरम था कुछ ऐसी बाती रोती इसका मतलब यह नहीं था वो तो खेर उस समय थोड़ी सी एंटी इंकम मंची हो सकते हैं बाकी भारतिय जनता पक्षिक बहुत मजबूत है और भंडारा गुंदिया तो यह गड़ है बहुत पहले से गड़ है जब भारतिय जनता पार्टी देश मेंने था तब भंडारा गुंदिया जिले में भारतिय जनता पार्टी था और रहने वाला है कुछ-कुछ लोग इदर उदर आते जाते रहते हैं उनसे कोई फरक नहीं पड़ता तो आप देख रहे थे MNS निउस का एक विशेश कारेक्रम रूबरूम जिसम है विकास के नाम पर राजनीती का रंग चुनाओ की रणनीतियों की बारिक्यों पर होगित मेरी राजनीताओं से चर्चा देश में विकास रोजगार क्या युवाओ को लुगाने के लिए जुमले सावित होंगे मैं यानि निरा तिक्षित के साथ रूबरूमें आप देखेंगे देश की राजनीती में क्या होगा दोहजार उमजिस में चुनाओ की रणनीति होली यहां रंगों का तेवार है इस रंगों के तेवार में जीवन में भी रंग भिहेड़ी है और सारे दिलेशी के भुला कर अपनोंके साथ खुशिया बाढ़िये होली के इस पावन परवग पर महार अश्री नियूस सर्विस प्रवेट लिमिटेड इंडिया की ओर से आप सभी दर्श को उप्षो होली मुबारा हापी होली